Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। Now wifistudy is a part of Unacademy group friend. दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, और मैं Deepak Tirthyani एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया शानदार धमाकेदार सेशन लेकर गाइस, जो कि रैंकिंग के लिए होने जा रहा है आप सभी लोगों के लिए। आप सभी लोग जानते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है। हमारा टारगेट बिल्कुल क्लियर है, थर्टी आउट ऑफ थर्टी हम लोग डेफिनेटली लेकर आएंगे गाइस, लेकिन आपको चीजें समझनी पड़ेगी बेहतरीन तरीके से, ठीक है। अपनी जो क्लास का टाइमिंग है दोस्तों वो सवा दस बजे वापस से इसलिए हो गया है क्योंकि नीरज सर ने भी अपनी एक नई क्लास स्टार्ट करी है, तो उनको भी समय चाहिए सारी चीजें जो है बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन करने के लिए। तो उन्होंने कहा कि सर जो है आप वापस से अपना टाइमिंग सवा दस बजे कर लीजिए। मैंने कहा चलो ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पंद्रह मिनट आप अगर बढ़िया पढ़ाते हैं और बच्चों को अच्छे समझ में आता है तो बेटर है कि हम सवा दस बजे अपनी क्लास को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। ओके गाइस, तो सभी लोग फटाफट से एक बार थम्स अप कर देंगे। रैंकिंग सेट को हम लोग स्टार्ट करते हैं। महासंग्राम 60 डेज का टारगेट 30 आउट ऑफ 30। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रैंकिंग, और रैंकिंग टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों इसलिए है, ठीक है, क्योंकि ये हमेशा से ही एग्जाम में आता है, जिसको आप बोलते हो क्रम निर्धारण, ठीक है, क्रम निर्धारण। अब वो क्लास से रिलेटेड हो सकता है, वो आपके जो है दोस्तों पंक्ति से संबंधित हो सकता है, ठीक है, वो रैंक से रिलेटेड हो सकता है। तो अलग-अलग टाइप में अलग-अलग क्रम निर्धारण आप लोग पढ़ने वाले हो, ठीक है गाइस। तो सभी लोग स्टार्ट हो जाए, शुरुआत करेंगे एक विवेकानंद जी के मोटिवेशनल कोट के साथ में, जो आपको बहुत मोटिवेट करेगा। उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए। उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए। मंजिल प्राप्त करनी है तो कंटिन्यू बने रहना है और आगे चलते रहना है। सभी लोग एक बार थम्स अप कर देंगे, सेशन को शेयर कर देंगे गाइस। सभी लोग एक बार थम्स अप कर दीजिए तुरंत प्रभाव से। थ्योरी क्लासेस का आगाज हो चुका है और आप सभी लोग जो है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे दोस्तों, जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। क्या नाम है, Deepak sir, Deepak sir reasoning official के नाम से अपना टेलीग्राम ग्रुप है, जिसका लिंक आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके से है, T dot me slash Deepak sir reasoning official. सारी क्लासेस के बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहां से मिल जाएगी, पीडीएफ्स वगैरह, Unacademy की क्लासेस, यूट्यूब की क्लासेस, सबके बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी गाइस, ठीक है। बात समझ में आ गई सभी को, क्लियर है? चले आगे की तरफ बढ़े। ये अपनी क्लासेस के टाइमिंग्स है, जिसको नहीं पता है भाई फटाफट से देख लें क्लासेस के टाइमिंग्स क्या क्या है। सुबह आठ बजे हमने थ्योरी क्लास चालू करी है, जिसके अंदर सिटिंग अरेंजमेंट टॉपिक कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, और लॉजिकल reasoning हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं भाई साहब, ये बात ध्यान रख लेना, ठीक है। लॉजिकल reasoning लॉजिकल reasoning आपकी चालू होने वाली है कल सुबह आठ बजे से। कल उसका पहला लेक्चर होने वाला है। तो जिस किसी को भी, भी टॉपिक वाइज अगर आपको पढ़नी है, सिटिंग अरेंजमेंट हमारा कंप्लीट हो गया है, बहुत बढ़िया दिन से हमने तीन दिन तक लगातार सिटिंग अरेंजमेंट पढ़ा। अब अगले तीन दिनों में लॉजिकल reasoning पूरी खत्म कर देंगे। कल पहला दिन होगा लॉजिकल reasoning का सुबह आठ बजे वाली क्लास के अंदर, ठीक है। इस वाली क्लास के अंदर दोस्तों अपन रैंकिंग की थ्योरी पढ़ रहे हैं। सुबह दस बजे वाली क्लास में अभी आप लोग जानते हैं कि थ्योरी पढ़ रहे हो आप रैंकिंग की, और यहाँ पर आप लोग रैंकिंग से रिलेटेड पचास क्वेश्चन लगाओगे बारह बजे वाली क्लास में Unacademy लर्निंग ऐप पर। ये क्लास अपनी Unacademy लर्निंग ऐप पर होगी, ये वाली क्लास हमारी यूट्यूब पर है, ठीक है। ये वाली क्लास हमारी Unacademy पर होगी अभी दोपहर बारह बजे फिफ्टी क्वेश्चंस किसमें, रैंकिंग के, ठीक है। तो इसके बाद चार बजे जीडी का मॉक टेस्ट चल ही रहा है यूट्यूब पर दोस्तों, आप लोगों को पता है ये पेड क्लास है अपनी आठ बजे वाली, और रात को नौ बजे धमाकेदार फिफ्टी क्वेश्चंस Unacademy पर, ठीक है। फिफ्टी क्वेश्चंस आप लोग डिस्कस करते हो Unacademy पर। तो ये शेड्यूल आपको पता होना चाहिए, पूरा का पूरा शेड्यूल आप लोग नोट कर लेना और थम्सअप कर लेना भाई साहब, सभी बच्चे एक बार थम्सअप कर लेना। कल से लॉजिकल reasoning स्टार्ट कर रहा हूं मैं, आपको फिर से बता दूं मैं, क्योंकि लॉजिकल reasoning group d हो या ntpc cbt 2 हो दोस्तों, कम से कम सात से आठ क्वेश्चन मान के चलना कि लॉजिकल reasoning के आने वाले हैं। तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहिएगा। कल सुबह आठ बजे Unacademy लर्निंग ऐप पर लॉजिकल reasoning की क्लास के साथ में, और दोपहर बारह बजे आप लोग रैंकिंग के पचास क्वेश्चन लगाएंगे मेरे साथ में आज, ठीक है, क्लियर है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और दीपू टेन कोड लाकर आप Unacademy का कोई सा भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। आज पेड क्लास के अंदर भी दोस्तों सिलोज्म का नया टॉपिक चालू होने वाला है, ठीक है। किसी को सिलोज्म टॉपिक अगर बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है, अभी भी आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कमी है, तो भैया वो यहां से ज्वाइन कर सकता है सिलोज्म की क्लास, ठीक है। Unacademy पर जिस भी बच्चे ने मुझे फॉलो नहीं किया, फॉलो कर लेना, ताकि आपको क्लासेस के नोटिफिकेशंस वगैरह, मैसेजेस वगैरह मिलते रहें कि यस ये अपनी क्लासेस का टाइमिंग रहने वाला है, और इस तरीके से आपको सारी चीजें मिलती रहेगी। ओके गाइस, चलिए शुरुआत करते हैं रैंकिंग चैप्टर की। रैंकिंग क्या होता है देखिएगा इधर, टाइप पहले यहाँ पे समझना है, कंसेप्ट समझने की कोशिश करना रैंकिंग का। जिस बच्चे को कंसेप्ट ही नहीं पता वो सबसे पहले यहाँ पर देख ले, क्योंकि यहाँ पर उन बच्चों के लिए भी है जिन्होंने कुछ नहीं पढ़ा है और जिन्होंने सब कुछ पढ़ा है उन लोगों के लिए भी ये क्लास है। जैसे मैंने एक व्यक्ति ले लिया यहाँ पर राम, यहां पर मैंने राम ले लिया है और मैंने बोला कि राम की लेफ्ट से पोजीशन टेन है, राम की राइट से पोजीशन ट्वेंटी है। एक व्यक्ति ऐसा है पंक्ति में राम जिसकी लेफ्ट से पोजीशन टेन है, जिसकी राइट से पोजीशन ट्वेंटी है। तो आपके दिमाग में सबसे पहले चीज आएगी कि यार लेफ्ट से पोजीशन 10, राइट से पोजीशन 20, 10 और 20 हो गए 30। लेकिन भाई राम को आपने दो जगह से गिन लिया ना, राम जो व्यक्ति है उसको आपने लेफ्ट से भी काउंट कर लिया, उसको आपने राइट से भी काउंट कर लिया, तो राम दो थोड़ी है, राम तो एक ही है ना, यानी 10 प्लस 20 टोटल हो गए 30। लेकिन अब राम की पोजीशन दो बार रिपीट हो गई, लेफ्ट से भी काउंट हो गई, राइट से भी काउंट हो गई, तो हमारा फाइनली अगर हम देखें, अगर हमें टोटल निकालना होता तो टोटल क्या बनता भैया, लेफ्ट वाले नंबर को ऐड कर लो भैया, राइट वाले नंबर को ऐड कर लो, पर राम की पोजीशन दो बार रिपीट हो गई इसलिए वन क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। ये कंसेप्ट आपको पता है और यही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है, ठीक है ना। तो टोटल निकालने का सबसे बढ़िया तरीका क्या, ten plus twenty minus one, ये आपका आ गया 29, सभी को पता है। अब लेकिन मैंने आपको क्वेश्चन इस तरीके से दे दिया दोस्तों, क्वेश्चन मान लीजिए मैंने आपको ये दे दिया कि राम जो है वो 40 लोगों के बीच में बैठा हुआ है कहीं कहीं, है ना, राम कहीं ना कहीं 40 लोगों के बीच में बैठा हुआ है, जिसकी लेफ्ट से पोजीशन 25 है, तो मुझे राइट से पोजीशन बता दो आप। मेरा प्रश्न ये है कि राम 40 लोगों के बीच में बैठा हुआ है, अब लेफ्ट से पोजीशन राम की 25 है, तो मुझे राइट से पोजीशन चाहिए, तो मुझे बताओ क्या इस फॉर्मूले से हम फाइंड नहीं कर सकते? हमारे पास टोटल तीन चीजें हैं ना, एक हमारे पास टोटल है, एक हमारे पास लेफ्ट है, एक हमारे पास राइट है। तो सेम टू सेम यही चीज यहां पर भी है कि total equal to left plus right, इसी फॉर्मूले का अगर हम यूज करें तो टोटल की वैल्यू हमें 40 दे रखी है, लेफ्ट से पोजीशन 25 दे रखी है, राइट से ही तो पोजीशन पूछ रहा है वो भाई, वो यही तो पूछ रहा है कि राइट से पोजीशन क्या है, तो राइट से पोजीशन निकालने में क्या आपत्ति है भाई साहब? ये 40, ये कितना हो गया 24 प्लस राइट। अब अगर इसको देखें 40 में से 24 चला गया तो राइट से पोजीशन कितनी आ जाएगी बताओ ना फटाफट से। 40 में से 24 चला गया दोस्तों तो ये पोजीशन आ गई राइट से आपके पास में 16, ठीक है। अब मुझे एक बात आप लोग बस सिंपल सी एक बात बता दो, क्या आपको पेन चलाने की जरूरत थी क्या क्वेश्चन में? अगर आपके सामने इस तरीके का क्वेश्चन आ जाए तो क्या आपको पेन चलाने की जरूरत थी क्या? प्लेन चलाने की जरूरत कहां है इसमें? अरे टोटल 40 लोग हैं, 25 पर राम बैठा है, इधर इसका मतलब 15 लोग हैं भाई। टोटल 40 लोग हैं, 25 पर राम बैठा है, इसका मतलब इधर 15 लोग हैं। तो जब काउंटिंग करेंगे तो 15 लोग तो ये, और मैं यानी कि राम कौन से नंबर पे आएगा, 16 पर आएगा ना। तो पेन चलाने की जरूरत क्या है, दिमाग चलाओ ना भाई साहब।
समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? फटाफट से थम्स अप कर देंगे एक बार, आज प्रैक्टिकली करेंगे हम लोग, हमें पेन चलाने की जरूरत ही नहीं है। लेफ्ट प्लस राइट माइनस वन ठीक है, वो अपनी जगह पर बिल्कुल सही है, पर एक कॉमन सेंस होता है एक इंसान का कि यार अच्छा 40 लोगों में राम बैठा है 25 नंबर पर, तो इधर हैं 15 लोग, तो 15 लोगों में गिनने के बाद राम की जब पोजीशन आएगी तो ऑटोमेटिकली कौन से नंबर हो गया, 16 नंबर हो गया कि नहीं हो गया, सही है ना। तो कहने का मतलब है कि अगर एक ही फॉर्मूला अगर आपको दे रखा है, या यूं कहें कि पंक्ति में अगर एक ही व्यक्ति बिठा रखा है और अगर उसकी लेफ्ट और राइट से पोजीशन है तो हम टोटल निकाल सकते हैं, ठीक है। हमारे पास टोटल और लेफ्ट है तो हम राइट निकाल सकते हैं, अगर हमारे पास टोटल और राइट है तो लेफ्ट निकाल सकते हैं, यानी एक ही फॉर्मूले से तीन क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अब मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आप लोग मुझे फटाफट से ज्ञात करके बताइएगा कि क्या होगा, ठीक है। एक पंक्ति में टोटल बैठे 90 लोग, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 15 और श्याम की राइट से पोजीशन है 30, तो इनके बीच में कितने लोग हैं, मिड पर्सन कितने, मिड पर्सन कितने हैं भाई साहब? टोटल है 90 लोग, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 15, श्याम की राइट से पोजीशन है 30, तो मिड पर्सन कितने बनाइए, करिए भाई साहब, ज्ञात करो क्या बनेगा।
अब यहां पर देखो आप लोग, आप लोग खुद भी देख सकते हैं चैट के अंदर जो आंसर आ रहा है, पैंतालीस, तियालीस, छियालीस, चौवालीस। अब तुम्हें लगता है कि मिड पर्सन की वैल्यू अलग अलग आएगी? हाँ, तुम्हें लगता है कि मिड पर्सन की वैल्यू अलग अलग आएगी कि बीच में बैठे हुए जो व्यक्ति हैं वो अपने आप ही एक बढ़ जाएगा, अपने आप ही दो बढ़ जाएगा, अपने आप ही तीन बढ़ जाएगा, क्योंकि आपका आंसर तो यही आ रहा है, तियालीस भी आ रहा है, चौवालीस भी आ रहा है, पैंतालीस भी आ रहा है, छियालीस भी आ रहा है, और एक व्यक्ति और है होनहार हमारे बीच में जिसका सैंतालीस भी आ रहा है। हैं भाई, तुम्हें लगता है ऐसा होगा? तो वही बात है ना कि हम कितना सोच पाए। मैं क्यों बोल रहा हूं इस, इस सब्जेक्ट को लेकर, ठीक है। हमें भैया टोटल पहले ही दे दिया, टोटल दे दिया, नब्बे लोग हैं, नब्बे लोगों में राम के लिए बोला कि ये राम है, है ना, इस राम की लेफ्ट से पोजीशन दे दी पंद्रह, इस राम, इस राम की लेफ्ट से पोजीशन पंद्रह दे दी, श्याम की राइट से पोजीशन, है ना, श्याम की राइट से पोजीशन कहां से दे दी, तीस दे दी। अब बताओ ये हालत है हमारे देश की कि हम ये नहीं निकाल सकते कि बीच में कितने लोग हैं, बताओ अब। और हम जंग जीतने वाले एक करोड़ लोगों के बीच में चंद हजारों में आने की सोच रहे हैं। करोड़ों लोगों में हम लोग चंद हजारों में आने की सोच रहे हैं और हम ये क्वेश्चन नहीं कर पा रहे, ये सोचने वाली बात है भाई साहब। ठीक है, क्या आईक्यू लेवल आप लोग बैठे हैं, बैठे हैं लेकर, ये तो आपको ही पता है कि मिड पर्सन हमें निकालना है, सबकी पोजीशन अलग अलग बना दी। अरे भैया टोटल नब्बे लोग हैं, तो इस नब्बे लोगों में से ये पंद्रह अलग कर लो, इन नब्बे लोगों में से ये तीस अलग कर लो, बीच वाले लोग आ गए ना भाई साहब। आपने क्यों सोचा कि लेफ्ट प्लस राइट वाला फॉर्मूला लगाना है मुझे? आपने क्यों सोचा कि मुझे लेफ्ट प्लस राइट वाला फॉर्मूला लगाना है? यार मुझे क्या करना है इसमें, है सिर्फ इसको अलग करना है, इसको अलग करना है, बीच वाले लोग निकाल दिए, ये आ गया हमारे पास नब्बे माइनस कितना पैंतालीस, और ये वैल्यू आ गई मेरे पास पैंतालीस आ गई निकल कर। अब इसमें भी लोग रिसर्च कर रहे हैं, पता नहीं कैसे तो तियालीस आ रहा है, कैसे तो चौवालीस आ रहा है और कैसे तो सैंतालीस आ रहा है। भाई भाई गजब हो गया वास्तव में। सभी लोग थम्स अप कर देंगे एक बार, सेशन को समझ में आई कि नहीं आई जब दो लोग दे रखे हैं। अब यहां पर कंसेप्ट क्या बना, साथ के साथ कंसेप्ट भी सीखते जाओ, यहां पर कंसेप्ट भी सीखते हुए जाना अच्छे से। आपको मिड पर्सन पूछा, आपसे क्या पूछा, आपसे मिड पर्सन पूछा है, बीच वाले लोग, बीच में कितने लोग बैठे हैं ये पूछा है। पर आप एक चीज यहां पर नोट करो कि टोटल की वैल्यू व्यक्तियों के दिए गए स्थानों लेफ्ट और राइट के मान से ज्यादा है। टोटल की वैल्यू देखो, टोटल की वैल्यू व्यक्तियों के दिए गए स्थान लेफ्ट से पंद्रह राइट से तीस, अगर इन दोनों को जोड़ भी दें तो इससे ज्यादा है, यस और नो, व्यक्ति के दिए गए स्थानों से ज्यादा है, इसीलिए ये केस कौन सा बना, सेपरेट केस बना।
सेपरेट केस, इसलिए हमने इसको क्या करा, अलग अलग किया। 90 की वैल्यू 15 प्लस 30 इससे ज्यादा है, टोटल की वैल्यू ज्यादा थी, इसलिए हमने सेपरेट केस बनाया। और मिड पर्सन निकालने का फॉर्मूला क्या बना, मिड पर्सन हमने सीधा सा कैसे निकाला कि टोटल में से हमेशा बड़े वाले में से छोटे वाली वैल्यू माइनस होती है ना। तो ये सीधा सा फॉर्मूला बन गया एक तरीके से देखा जाए तो। सेपरेट केस बना, सेपरेट केस बना, इसलिए मिड पर्सन निकालने का सिंपल सा फॉर्मूला बन गया कि बड़े वाली वैल्यू में से हमेशा छोटे वाली वैल्यू को हटा दो, है ना। बड़े वाली वैल्यू में से छोटे वाली वैल्यूज को हटा दो। टोटल दे रखा है 90, 90 में से 15 प्लस 30 जोड़ के आपने हटा दिया, ये आ गया। लेकिन दोस्तों अगर मैं प्रश्न आपको ये दे दूं, अब प्रश्न मान लीजिए ये दे दिया मैंने आपको, टोटल की वैल्यू दे दी मैंने आपको 26, राम की लेफ्ट से वैल्यू, राम की लेफ्ट से वैल्यू मैंने दे दी आपको 10, है ना, और श्याम की राइट से वैल्यू मैंने आपको दे दी, राम की लेफ्ट से वैल्यू मैंने आपको दे दी 10, श्याम की राइट से वैल्यू मैंने आपको दे दी, इसको मैं कर देता हूं 18 कर दूं, 20 ही कर देता हूं, हटो, इसको कर देता हूं 20। और अब मैं पूछ रहा हूं आपसे मिड पर्सन कितने, टोटल मेरे पास 26 लोग हैं, राम की लेफ्ट से पोजीशन 10 है, श्याम की राइट से पोजीशन 20 है। तो अब आप मिड मिड जो है पर्सन जो है वो बताइए, बीच में कितने लोग बैठे हैं उस पंक्ति में, ये बताइए। बिल्कुल सही कहा बेटा आपने शिवम, बिल्कुल सही पहचाना आपने क्वेश्चन को। अब ये देखिए हमारे सामने आंसर आ रहे हैं, बहुत सारे भांति भांति प्रकार के आंसर हमारे पास में आ चुके हैं। 2 3 4 6 भी आ रहा है एक व्यक्ति का। ये हालत है भाई साहब। और फिर भी फिर भी लोगों को लगता है कि भाई साहब group d का पेपर होगा ना तो मैं 30 में से 30 लेके आ जाऊंगा।
तीस में से तीस लाने के लिए पचास के पचास चैप्टर, पूरे पचास चैप्टर आने चाहिए तब जाके तो ये आएंगे। पचास चैप्टर आएंगे तब जाके तीस में से तीस की जो आंकड़ा है ना ये बन सकता है भाई साहब, ठीक है। इसीलिए मैं थ्योरी करा रहा हूँ इस वाले Batch में सुबह सुबह फटाफट से। डेली कोशिश करता हूँ कि एक टॉपिक की थ्योरी हम लोग कंप्लीट कर लें और उसी दिन पचास क्वेश्चन कर लें, है ना। डेली हम लोग थ्योरी कंप्लीट कर लें और फिर उसी दिन, ताकि अगले दिन का झंझट खत्म, उसी दिन पचास क्वेश्चन कर लें दोपहर बारह बजे। दोपहर बारह बजे आप लोगों के लिए स्पेशल क्लास इसीलिए लगाइए ताकि थ्योरी के साथ ही पचास क्वेश्चन भी कर लो Unacademy पर। ये इसीलिए लगाइए भाई साहब। बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं हम, बिल्कुल बेसिक से चीजें समझ रहे हैं। हमारे पास क्वेश्चन ये था कि टोटल नब्बे था, लेफ्ट से पंद्रह था, राइट से तीस था, तो हमने मिड पर्सन सीधे कैसे निकाले? टोटल की वैल्यू यहां पर ज्यादा थी, है ना, टोटल की वैल्यू लेफ्ट और राइट से ज्यादा थी, तो सीधा मिड पर्सन निकल के आ गया कि बड़े वाली वैल्यू में से छोटे वाली वैल्यू को माइनस कर दिया, बड़े वाली वैल्यू में से छोटे वाली दोनों वैल्यूज को माइनस कर दिया। पर थोड़ी सी अक्कल तो लगाओ, अब यहां पर आपको टोटल दे दिया, टोटल दे दिया छब्बीस लोग, आपने टोटल ले लिया छब्बीस लोग। अब आपको राम को बिठाना था, राम को आपने लेफ्ट से बिठाया दस पे, श्याम को आपको राइट से बिठाना था, राइट से बिठाया बीस पे। तो थोड़े दिमाग तो लगाओ कि टोटली जब छब्बीस लोग हैं, टोटली छब्बीस लोग हैं, तो तीस लोग कैसे बिठा दोगे लाइन में? अरे जब टोटली छब्बीस लोग हैं तो सेपरेट केस के अंदर सबकी पोजीशन अगर आप अलग अलग ले लो तो 10 प्लस 20 30 लोग कैसे बिठा सकते हो क्या आप? 26 लोगों में 30 लोग क्या एक के ऊपर एक बिठाओगे क्या कंधे पे चढ़ा के? हाँ, अरे आप तो का कोई भरोसा नहीं है, आप कुछ भी कर सकते हो, खुराबाती लोग हर जगह होते हैं। तो पर भाई साहब यहाँ पर तो देखो, यहाँ पर नहीं बिठा सकते, अलग अलग ही बिठाने हैं ना, ठीक है। तो लेफ्ट से 10 और राइट से 20, ये सेपरेट वाला जो केस है, सेपरेट केस जो है ना, ये हो गया आपका रॉन्ग। अब सेपरेट केस रॉन्ग हो गया तो भाई साहब एक कंडीशन आपको याद रखनी है, यहां पर एक चीज देख लेना अच्छे से, अच्छे से समझ लेना एक बार, यहां पर देखना, ठीक है। अब आपको यहां पर टोटल, सबसे पहले आप देखो इधर इस केस के अंदर क्या है, टोटल की वैल्यू देखो, आपको टोटल की वैल्यू अब इस बार कम है लेफ्ट प्लस राइट से, यहां पर टोटल की वैल्यू ज्यादा थी लेफ्ट प्लस राइट से, लेकिन भाई साहब यहां पर टोटल की वैल्यू कम है लेफ्ट प्लस राइट से। आप चाहें तो चेक कर सकते हैं, ये देख लीजिए आप, ठीक है। ये आपको दिया है छब्बीस और लेफ्ट से पोजीशन दी है टेन, राइट से पोजीशन दी है ट्वेंटी, तो आप खुद देख सकते हैं कि टोटल की वैल्यू कम है।
टोटल की वैल्यू क्या हो गई, कम हो गई। अब अगर टोटल की वैल्यू कम हो गई तो क्या करेंगे, सेपरेट केस तो नहीं बनेगा, केस कौन सा बनेगा, अगर टोटल की वैल्यू कम है लेफ्ट प्लस राइट से तो भाई साहब ये ओवरलैपिंग का केस बनेगा, ओवरलैप करेंगे, ये ओवरलैप की कंडीशन बनेगी, ओवरलैपिंग की कंडीशन बनेगी। ओवरलैपिंग की कंडीशन क्या कहती है, अब इसको समझो, इसको तो हटा दो, सेपरेट केस तो बनेगा नहीं, बैठेंगे तो सभी लोग, पर अब ये एक दूसरे को ओवरलैप करेंगे। ओवरलैप का केस क्या कहता है कि अच्छा टोटल 26 लोग हैं, टोटल 26 लोग, राम को बिठाना है, टोटल 26 लोग हैं, राम को बिठाना है, तो राम बैठेगा लेफ्ट से 10 नंबर पर, और श्याम को बिठाना है, श्याम बैठेगा राइट से, श्याम बैठेगा राइट से 20 नंबर पर। पर भैया जब राम तक गिनोगे तो श्याम कॉमन आएगा, और जब श्याम तक गिनने जाओगे तो राम को बीच में ऑलरेडी आप लोग गिन चुके हो तो वो कॉमन आएगा, तो इन दोनों की पोजीशन माइनस होगी। अब बीच में भी लोग बैठेंगे, बीच में भी लोग बैठेंगे, तब आप देखो मिड पर्सन कैसे निकालोगे। अब यहां पर मिड पर्सन आप कैसे निकालोगे ये भी समझो। ओवरलैप के केस में मिड पर्सन का फॉर्मूला होता है कि आपने लेफ्ट तक काउंट किया, आपने राइट तक काउंट किया। अब मिड पर्सन देखो दो बार रिपीट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, जल्दी से देखो फटाफट से भाई। आप जब राम तक गए तो मिड पर्सन जो बीच में बैठे वो भी काउंटिंग में आ गए, आप जब श्याम तक गए तो भी मिड पर्सन भैया वापस से काउंटिंग में आ गए, तो दो बार मिड पर्सन काउंटिंग में आ गए, दो बार मिड पर्सन क्या आ गए, काउंटिंग में आ गए। ठीक है, देखना इधर टोटल बराबर, टोटल लोग कैसे निकालते हैं, टोटल बराबर होता है left plus right minus mid person, minus mid person. और राम और श्याम की पोजीशन भी दो बार रिपीट हो रही है। जब राम तक गिन रहे हैं तो श्याम काउंट में आ रहा है, जब श्याम तक गिन रहे हैं तो बीच में राम भी काउंट में आ रहा है, तो दो दो बार काउंट हो रहे हैं। मिड पर्सन भी दो बार काउंट हो रहे हैं और भाई साहब इन दोनों की पोजीशन भी दो बार काउंट हो रही है। तो भाई साहब याद रख लेना, जब ओवरलैपिंग का केस होता है तो ओवरलैपिंग के केस में ये फॉर्मूला बनता है टोटल निकालने का कि टोटल बराबर होता है left plus right minus mid minus two. अब आप लोग देखो इस मिड पर्सन को उठाकर तो इधर ले आओ, आप इस मिड पर्सन को उठाकर तो इधर ले आओ, ले आओ, और इस टोटल को उठाकर उधर ले जाओ। हमेशा बड़े वाले में से छोटे वाली वैल्यू माइनस होगी, तो लेफ्ट प्लस राइट की वैल्यू बड़ी है इस बार, इसमें से आप टोटल को माइनस करोगे, इसमें से आप किसको माइनस करोगे, टोटल को, टोटल उठा के लेकर चले गए उधर, और माइनस दो और करोगे तो ये बन गया आपका ओवरलैपिंग का।
ओवरलैपिंग का केस बन गया, ये आपका ओवरलैपिंग का केस बन गया। दोनों चीजें नोट कर लेना क्योंकि दोनों चीजें आती हैं, ठीक है। ओवरलैपिंग का केस का मतलब एक और होता है, इसको अपन बोलते हैं मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन। अगर वो क्वेश्चन में ये पूछे ना कि पंक्ति में कितने मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन बिठा सकते हैं, मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन कि पंक्ति में मिनिमम पर्सन कितने बैठे हैं, तो उसका मतलब ही ये होता है, मिनिमम पर्सन का मतलब ही ये होता है ओवरलैपिंग का केस। और ओवरलैपिंग के केस का मतलब होता है ये फॉर्मूला कि मिनिमम नंबर ऑफ पर्सन अगर पूछे तो ये लगा दोगे, क्या फॉर्मूला हो गया, total equal to left plus right minus mid minus two. Mid person का फॉर्मूला बन जाएगा left plus right minus total minus two. तो फटाफट से मिड पर्सन पूछा था यहाँ पर तुमसे, ठीक है, तो लेफ्ट प्लस राइट दस प्लस बीस माइनस टोटल की वैल्यू कितनी है छब्बीस माइनस दो, कितना हो गया जल्दी से बता दो फटाफट से। ये हो गया आपके पास में तीस, तीस में से आपने अट्ठाईस को घटा दिया तो आपका आंसर तो मात्र दो आया। अब आप खुद ऑब्जर्व करके देखो कि आपका आंसर आ रहा था तीन, आपका आंसर आ रहा था चार, आपका आंसर आ रहा था पाँच। सभी को अगर बात समझ में आ गई हो तो मेरे भाई फटाफट से एक बार थम्सअप करके बता दो कि यस सर दोनों कंडीशन समझ में आ गई, ठीक है। अब यहां पर देख लेना, जब सेपरेट केस बनेगा, जब सेपरेट केस बनता है ना, जब टोटल की वैल्यू ज्यादा हो सेपरेट केस बनता है, तो उसको अपन बोलते हैं मैक्सिमम निकालना। कि मैक्सिमम पर्सन कैसे निकालते हैं। मैक्सिमम पर्सन के लिए फॉर्मूला बन जाता है left plus right plus mid. ये फॉर्मूला मैक्सिमम का हो गया। चाहो तो दोनों दोनों फॉर्मूला को लिख लो अच्छे से, दोनों फॉर्मूला को चाहो तो लिख लो, अब आप चाहो तो अच्छे से लिख लो कि अगर वो पूछ रहा है कि मैक्सिमम पर्सन कितने बैठेंगे रो के अंदर, मैक्सिमम अधिकतम कितने लोग बैठेंगे, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, लेफ्ट प्लस राइट। अब आपने रट रखी है चीजें तो भैया रट रटने से कुछ नहीं होगा, चीजों को समझना पड़ेगा। अब इस इस पोजीशन पे आकर भी अगर आप रटोगे तो फिर कोई मतलब नहीं। मैक्सिमम का मतलब ये हो गया। और ये केस कौन सा होता है, इसको अपन बोलते हैं सेपरेट केस। सेपरेट केस जब पोजीशन अलग अलग दे रखी हो, जब टोटल की वैल्यू क्या हो, ज्यादा हो, लेफ्ट प्लस राइट, ठीक है। अब भाई साहब ओवरलैप केस, ओवरलैपिंग केस, एक दूसरे को ओवरलैप करेंगे, क्रॉस करेंगे, इसमें क्या होगी, टोटल की वैल्यू स्मॉल होगी, टोटल की वैल्यू कम होगी हंड्रेड परसेंट, तभी तो भाई साहब आप मिनिमम निकाल पाओगे।
मिनिमम यानी कि न्यूनतम लोग कितने बैठेंगे, न्यूनतम लोग कितने बैठेंगे उसके लिए फॉर्मूला क्या बनेगा, left plus right, left plus right minus mid person minus two, उनकी खुद की पोजीशन भी माइनस हो। बात समझ में आ गई? सभी लोग फटाफट से थम्स अप कर लें और इसको नोट कर लें, ठीक है। ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा समझना जरूरी थी। अब मैं आपको एक प्रश्न दे रहा हूं, आप लोग मुझे एक प्रश्न करके बताएंगे, ठीक है। मैंने आपको दे दिया टोटल, मैंने बोला कि 26 लोग हैं, राम की लेफ्ट से पोजीशन है, टोटल पर्सन हमारे पास 26 है, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 12, श्याम की राइट से पोजीशन है, टोटल मैंने ले लिया मैंने, या टोटल ही मान लो, टोटल ही फाइंड करना है आपको, मान लो यूं समझ लो कि टोटल ही निकालना है। लेफ्ट से पोजीशन मैंने 12 ले ली, राइट से पोजीशन मैं ले लेता हूं 15 ले लो, और मिड पर्सन मैं बोल रहा हूं आपको कि मिड में इसको 25 कर देता हूं और मिड पर्सन 15 ले लेता हूं, मिड पर्सन 15 है। तो मैं आपसे पूछ रहा हूं मिनिमम पर्सन बताओ, मिनिमम ज्ञात करके बताओ आप, मिनिमम ज्ञात करके बताओ, अधिकतम ज्ञात करके बताओ। ये दो क्वेश्चन है आपको।
चलो भाई साहब क्या बात है, आंसर आ रहा है एकदम शानदार जबरदस्त आंसर आ रहा है यहाँ पर यार। मतलब मैंने जीवन में ऐसे आंसर्स नहीं देखे, मतलब ऐसे खतरनाक आंसर्स आ रहे हैं कुछ लोगों के तो। ठीक है, बस आपका दिमाग किस तरीके से दौड़ता है, आप कितना सोच पाते हो, सारा खेल reasoning में उसी का है कि आप कितना सोच पाए, आप कितना समझ पाए चीजों को। मैं थ्योरी के कंसेप्ट इसीलिए करा रहा हूं क्लास में ताकि जहां भी गलती हो सकती है ना वो गलती जीवन में ना हो। ठीक है, आपने पहला करा, ठीक है, इनको अलग ही लिख देता हूं, आपको एक न्यूनतम निकालने को बोला और एक निकालने को बोला मैक्सिमम। ठीक है, क्लियर है, दो कंडीशंस आपको बोली गई। भैया आपको बोला न्यूनतम निकालो, तो कुछ बच्चों ने अब फटाफट से ये रट लिया, भाई मिनिमम मतलब क्या होता है, लेफ्ट प्लस राइट, बायां प्लस दायां माइनस मिड पर्सन माइनस टू, ये फॉर्मूला होता है मिनिमम का, है ना। तो फॉर्मूला लगा दिया, मिनिमम का फॉर्मूला लगा दिया भाई साहब लोगों ने, left plus right minus mid minus two, ये फॉर्मूला लगा दिया बिना कुछ सोचे समझे। और ये भैया लेफ्ट से पोजीशन कितनी है बारह, राइट से पोजीशन कितनी है पच्चीस, माइनस बीच में कितने बैठे हैं पंद्रह माइनस दो, तो ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है, ये आपके पास में सैंतीस हो गया, सैंतीस माइनस सत्रह बीस आंसर आ गया। जल्दी से बता दो फटाफट से कितने लोगों का बीस आंसर आ गया भाई साहब, जल्दी से बता दो बीस कितने लोगों का आंसर आ गया। सभी लोग फटाफट से थम्स अप कर देंगे, सभी लोग फटाफट से थम्स अप कर देंगे भाई साहब। बीस कितने लोगों का आंसर आ गया, बीस कितने लोगों का आंसर आ गया, और ये आ गया और नंबर चला गया हमारा एग्जाम में। बीस हम लोगों का आंसर आ गया और भाई साहब नंबर हमारा एग्जाम में चला जा गया, यूं समझ लो खत्म हो गई पिक्चर। ये बात, ये बात लपक के थम्स अप कर रहे हैं, सर मेरा बीस आया, मेरा बीस आया, वाह क्या बात है, जीवन में मजा आ गया भाई साहब। ये हो गया गलत, ये हो गई पिक्चर खत्म यहां पर। अब आप खुद सोचकर देखो, अक्ल के दुश्मनों है, आप लोग खुद सोचकर देखो कि जब पंक्ति में ही तुम्हारे टोटल बीस लोग आए हैं, जब पंक्ति में टोटली तुम्हारे पास मिनिमम बीस लोग आए हैं, तो आपने बीस लोगों में श्याम की पच्चीसवीं रैंक कैसे गिन ली? आपने बीस लोगों में श्याम की पच्चीसवीं रैंक गिन कैसे ली? फिर इसका मतलब ये तो बताओ, यही तो आप लोगों को चीजें सिखानी है कि आप कितना सोच पाते हो और कितना रटते हो। मैंने आपको फॉर्मूला बताया कि भाई साहब मिनिमम निकालने का मतलब होता है एक दूसरे को ओवरलैप करेगी कंडीशन, पर उसकी भी कुछ कंडीशंस हैं कि कब तक ये चीज वैलिड होगी। आपको तो पंक्ति में लोग बिठाने हैं कि टोटल कितने लोग बैठे हैं, तो आपको साथ के साथ ये पता चलना चाहिए कि भाई साहब मिनिमम लोग तो बैठ ही नहीं सकते। राम लेफ्ट से 12 पे बैठा है ना, श्याम राइट से 25 पे बैठा है, तो आप मिनिमम ओवरलैप वाली कंडीशन तो फेल हो गई। ओवरलैपिंग वाली जो कंडीशन है वो क्या हो गई, फेल हो गई। ओवरलैपिंग वाली कंडीशन नहीं बैठेगी, यानी मिनिमम लोग नहीं बिठा सकते आप, आपको सेपरेट केस ही बिठाना पड़ेगा, सेपरेट केस ही वैलिड होगा भाई साहब। जब सेपरेट केस वैलिड होगा तो 20 जिस किसी का भी आंसर आया है वो आंसर गलत हो गया, यानी अब आप मैक्सिमम लोग बिठाओगे, मैक्सिमम लोग यानी left plus right, left plus right plus mid person, left plus right plus mid person, आप इस फॉर्मूले को लगाओगे सीधा, और जब इसको लगाओगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, राम की लेफ्ट से पोजीशन है 12, श्याम की राइट से पोजीशन है 25, प्लस बीच में कितने लोग बैठे हैं, 15 लोग बैठे हैं, सैंतीस और पंद्रह, सैंतीस और पंद्रह कितना आ गया, बावन लोग आ गए, यानी ये हमारा आंसर होगा, ये हमारा आंसर होगा। ठीक है, अब बहुत सारे लोग ये सोचेंगे, बहुत सारे लोग ये सोचेंगे भाई साहब यहां पर क्या सोचेंगे बहुत सारे लोग कि आखिर क्यों हुआ गलत, फॉर्मूला तो सही लगाया है मैंने, फॉर्मूला तो सही लगाया है, फिर क्यों गलत हो गया, क्वेश्चन की वैलिडिटी कब होगी। आप न्यू इस क्वेश्चन में मिनिमम आप कब तक निकाल सकते थे, देखना अब इधर आप, आपको टोटल पूछा है, आपको टोटल पूछा है, राम की लेफ्ट से पोजीशन थी 12, श्याम की राइट से पोजीशन थी 25, और आपको मिड पर्सन, पूरा खेल अब यहां पर टिक गया, मिड पर्सन उसने 15 दे दिया। अब आप खुद आप सोच कर देखिए एक बार कि भाई साहब सोच कर देखो, ये राम है, राम की लेफ्ट से पोजीशन 12 है, ठीक है, राम की लेफ्ट से पोजीशन क्या है 12। अब आपने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया 20 लोगों का, 20 लोगों वाला फॉर्मूला लगाया। अब आपको पता है कि टोटल मिला के 20 लोग हैं भाई साहब पंक्ति में टोटल, मैं प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ आपको, देखना इधर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ये 12 पे राम बैठा है, 13 14 15 16 17 18 19, ये 20 लोग हैं, ये 20 लोग हैं, 20 में यहाँ पर बैठा है राम, राम बाएं से 12 पर बैठा है। अब शाम के 25 लोग तो बिठा ही नहीं सकते आप, भैया शाम के 25 25 गिनता है, राइट से 25 गिनना है तो यहाँ पे 20 ही हुए हैं, तो 20 के बाद फिर अब क्या करना पड़ेगा, 20 के बाद ही 21, 22, 23, 24 और भाई साहब 25। अगर आपको 25वां बिठाना है ना, यानी शाम की राइट से पोजीशन 25 है, शाम की राइट से पोजीशन कितनी है, 25 है। अब आप देखो इधर शाम की राइट से पोजीशन कितनी हो गई, 25। राइट से शाम की पोजीशन मैंने ये ले ली 25, ठीक है। तो अब देखो ये क्वेश्चन वैलिड कब तक हुआ, ये क्वेश्चन वैलिड कब तक हुआ, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25। अगर मेरे को शाम की 25वीं रैंक गिननी है तो मिनिमम कितने लोग बिठाने पड़ेंगे, मिनिमम कितने लोग बिठाने पड़ेंगे बताना भाई साहब, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो ये क्वेश्चन वैलिड कहां तक हुआ, ये क्वेश्चन वैलिड कहां तक हुआ, अगर मिड पर्सन, मिड पर्सन 10 या 10 से कम, 10 या 10 से कम होता, ठीक है, अगर मिड पर्सन 10 या 10 से कम होता ना, तब ये क्वेश्चन वैलिड होता, वैलिड होता मिनिमम पर्सन निकालने के लिए, वैलिड होता मिनिमम पर्सन निकालने के लिए। याद रख लेना ये चीज, ये क्वेश्चन वैलिड कब होता, ठीक है। अगर भाई साहब हमें राम की लेफ्ट से पोजीशन 12 बिठानी है, श्याम की राइट से पोजीशन 25 बिठानी है, तो भाई साहब बीच में सिर्फ अगर, अगर मिनिमम पर्सन पूछता, यानी मिड पर्सन की वैल्यू 15 ना देकर अगर 10 या 10 से कम देता ना, तब ये क्वेश्चन वैलिड होता। क्वेश्चन वैलिड होता मिनिमम पर्सन निकालने के लिए जब हमें 10 या 10 से कम लोग देता मिड पर्सन, ठीक है। तो एक चीज आप लोग याद रख लेना, आपका जो राइट जो कम वैल्यू है ना, 12 और 25 में से कम वैल्यू क्या है, 12 और 25 में से कम वैल्यू क्या है आपके पास, 12। तो आप तो याद रख लेना कि जो आपकी मिनिमम वैल्यू दे रखी है ना, जो आपकी कम वैल्यू दे रखी है, क्वेश्चन, क्वेश्चन की वैलिडिटी बता रहा हूं कि क्वेश्चन वैलिड कब तक होगा। क्वेश्चन वैलिड तब होगा कम वैल्यू में से, कम वैल्यू में से दो घटाकर देख लेना आप, तो कम वैल्यू में से दो घटाकर देख लेना, ठीक है। अब कम वैल्यू में से आपने दो घटाकर देख लिया, एक वैल्यू दे रखी थी 12, 12 में से दो घटाकर देख लिया 10। अगर मिड पर्सन 10 या 10 से कम है, जैसे मिड पर्सन 5 दे दिए तो क्वेश्चन वैलिड है, मिड पर्सन 6 दे दिया तो क्वेश्चन वैलिड है, मिड पर्सन 7 दे दिया तो भी वैलिड है, 8 दे दिया, 9 दे दिया, 10 भी दे दिया तो भी वैलिड है। पर अगर जैसे ही 11 दे दिया ना, तो फिर आप मिड पर्सन नहीं निकाल सकते।
अगर आपको 12 दे दिया तो आप मिड पर्सन नहीं निकाल सकते, अगर आपको 13 दे दिया तो आप मिड पर्सन नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखना, मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आप लोग मुझे बताइएगा क्या ये क्वेश्चन मिनिमम के लिए वैलिड है या नहीं है, ठीक है। जैसे मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आपको मिनिमम निकालना है, आपको मिनिमम पर्सन निकालना है, और मैं बोल रहा हूं कि राम की लेफ्ट से पोजीशन है 18, ठीक है, श्याम की राइट से पोजीशन है 8, और मैंने आपको दे दिया मिड पर्सन, मिड पर्सन दे दिया मैंने आपको 10 दे दिया, मिड पर्सन मैंने आपको 10 दे दिया। तो क्या ये क्वेश्चन वैलिड है? क्या ये क्वेश्चन वैलिड है मिनिमम निकालने के लिए? बताओ, बताइए भाई साहब, जल्दी से बताओ। राम की लेफ्ट से पोजीशन 18 है, श्याम की राइट से पोजीशन 8 है, मैं मिड पर्सन निकाल रहा हूं आपसे, क्या ये क्वेश्चन वैलिड है? 10 लोग दे दिए मैंने आपको, क्या ये क्वेश्चन वैलिड है क्या भाई साहब? ये क्वेश्चन वैलिड नहीं है। इस क्वेश्चन में आप मिनिमम नहीं निकाल सकते। क्यों नहीं निकाल सकते? क्योंकि आपको पता है अगर मिनिमम मतलब ओवरलैप की कंडीशन, ओवरलैप में टोटल निकालने के लिए फॉर्मूला होता है left plus right minus mid minus. आप फॉर्मूले में अप्लाई करके देखोगे फटाफट से, फॉर्मूले में अप्लाई करके देखोगे तो आपकी लेफ्ट से वैल्यू 18, शाम की राइट से वैल्यू 8, मिड पर्सन आपने 10 कर दिए और 2 और माइनस कर दिए, 18 और 8 कितने हो गए 26, 26 में से 12 चले गए तो 14 आंसर आया। अब आपके टोटली अगर 14 लोग हैं तो 14 लोगों में आप 18 लोग कैसे गिन लोगे भाई साहब? 14 लोगों में आप 18 लोग कैसे गिन लोगे? नहीं गिन सकते ना। या फिर सिंपल सा तरीका क्या है, क्वेश्चन की वैलिडिटी चेक करने का तरीका बताया मैंने। वैलिड कब होगा भाई साहब? वैलिड कब होगा? जब मिनिमम, जब आपके पास दे रखा है कम वैल्यू में से, कम वैल्यू में से 2 घटा के देखना था आपको। कम वैल्यू कितनी थी? 18 और 8 में से कम वैल्यू कितनी है? 8, 8 में से 2 गया यानी कितना आएगा 6। अगर मिनिमम हमें निकालना था तो भाई साहब 6 या 6 से कम देना था उसको। क्या देना था? 6 या 6 से कम देना था। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? फटाफट से थम्स अप कर दो। अगर आप भी समझ में नहीं आई ना तो दुनिया के किसी भी कोने में चले जाओ फिर तो भाई, ठीक है। मतलब मैं तो इतने डंके की चोट पे कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूँ। यहाँ पर देख लो, फटाफट से देख लो। यहाँ पर सबसे पहले आपने सीखा एक ऐसा व्यक्ति जिसकी लेफ्ट और राइट से पोजीशन दे रखी है तो आप टोटल निकाल सकते हो।
ठीक है, लेफ्ट और टोटल दे रखा है तो राइट निकाल सकते हो, राइट और टोटल दे रखा है तो लेफ्ट निकाल सकते हो। ये तो है सिंगल पर्सन के लिए। जब एक सिंगल पर्सन दे रखा हो ना, तब आप ये फॉर्मूला लगाओगे left plus right minus one. पर यहां पर बात हो रही है बीच वाले लोगों की संख्या निकालने की। जब टोटल की वैल्यू लेफ्ट और राइट से ज्यादा हो तो सीधा बीच वाले लोग कैसे निकालोगे आप? बड़े वाली संख्या में से छोटी वाली संख्या को माइनस कर दो, टोटल में से लेफ्ट प्लस राइट को सीधा माइनस कर दो। ठीक है, अब अगर मान लो टोटल की वैल्यू कम है लेफ्ट प्लस राइट से, टोटल की वैल्यू लेफ्ट प्लस राइट से कम है, तो केस ओवरलैपिंग का बनेगा। और ओवरलैपिंग में आप मिड पर्सन कैसे निकालोगे? हमेशा जो वैल्यू बड़ी होगी उसमें से माइनस करोगे। इस बार लेफ्ट प्लस राइट की वैल्यू बड़ी है तो उसमें से टोटल को माइनस किया और उनकी दोनों की कंडीशन भी है वो भी माइनस हो जाएगी। ठीक है, अब ये क्वेश्चन वैलिड कब तक होगा? भाई हम ये दो फॉर्मूले पढ़ते हैं, मैक्सिमम निकालने का ये फॉर्मूला पढ़ते हैं, मिनिमम निकालने का ये फॉर्मूला हमने हजारों बार पढ़ा है, left plus right plus mid maximum separate case. Overlapping case एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, left plus right minus mid minus two. पर ये क्वेश्चन वैलिड कब होगा? जब मिनिमम वैल्यू में से दो कम हो, मिनिमम वैल्यू में से दो कम तक दे दे तब वैलिड होगा। बारह में से दो गया, अगर दस तक देता ना ये मिड पर्सन दस तक देता तब तक हम लोग मिनिमम निकाल सकते थे, अदरवाइज मिनिमम नहीं निकाल सकते। तो उस केस में फिर हमें मिनिमम की जगह क्या निकालना पड़ेगा? मैक्सिमम निकालना पड़ेगा। अगर हमें टोटल लोग चाहिए कि राम लेफ्ट से बारह है, श्याम राइट से पच्चीस है, अगर मिनिमम वाला केस फेल हो गया तो उस कंडीशन में आप बीच में लोग कितने बिठाओगे? सेपरेट केस अलग अलग बिठाओगे और मिनिमम की जगह क्या निकालोगे? मैक्सिमम निकालोगे। ये याद रखना। ठीक है, तो बात समझ में आ गई? ठीक है, बात समझ में आ गई सभी को, क्लियर हो गई, अच्छे से समझ में आ गई। मैं नहीं चाहता कि किसी भी व्यक्ति का किसी भी तरीके से पॉइंट वन परसेंट का भी नुकसान हो, क्योंकि सिलेक्शन पॉइंटों में भी बहुत रुकते हैं और वो दर्द भरे होते हैं भाई साहब। ठीक है, तो मैं नहीं चाहता कि जीवन में आप यहाँ पर जितने भी मौजूद बच्चे हैं उनमें से कोई भी दर्द भरा एहसास लेकर जाए। ठीक है, क्योंकि पॉइंट दो से पॉइंट एक जीरो से जो रह जाता है ना बच्चा ओवरऑल मेरिट में भाई साहब, वो बड़ा ही दर्दनाक होता है। तो फटाफट से सभी बच्चे एक चीज, अब यहाँ पर एक चीज मैं आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूँ, उसके बारे में मैं आपकी कुछ चर्चा भी करूंगा। ठीक है, आपको पता है दोस्तों मंडे, आज मंडे है, ठीक है, मंडे है और आप लोगों के लिए मैं एक बहुत बड़ा धमाका लेके आने वाला हूँ, बहुत सारी चीजें रिवील करूंगा मैं अभी थोड़ी देर में, मैं आप लोगों के लिए एक सेशन लेके आने वाला हूँ। ठीक है, मंडे धमाका, ऐसे कौन से टॉपिक हैं जो आपको परेशान करते हैं reasoning के अंदर, ये आप सभी को पता होगा और बहुत अच्छे से पता कर लेना मेरे भाई।
जहां तक मुझे लगता है ये वो टॉपिक्स हैं दोस्तों जो आपको बहुत ज्यादा परेशान करते हैं। पहला है लॉजिकल reasoning, यस और नो फटाफट से बता दो। reasoning के ऐसे टॉपिक्स में से सबसे ऊपर ही ऊपर है लॉजिकल reasoning. लॉजिकल reasoning आपको बहुत परेशान करती है और मैं आपको बता देता हूं ntpc cbt 2 हो या group d हो, ठीक है, आप 6 से 8 क्वेश्चन मान के चल लेना कि आपके एग्जाम में आएंगे। 6 से 8 क्वेश्चन आपके reasoning के, लॉजिकल reasoning के आएंगे। दूसरा, आप डरते हो सिटिंग अरेंजमेंट से। तीसरा, आपको क्लॉक थोड़ा कम समझ में आता है, ठीक है। इनपुट आउटपुट पहली बार एड हुआ है सीबीटी 2 के, सीबीटी 1 आप जो देख के आए हो उसमें इनपुट आउटपुट का क्वेश्चन आया था, तो ये आपको पढ़ना है। ब्लड रिलेशन में आपको अभी भी समस्याएं हैं काफी सारी। सिलोज्म के नए रूल जिसने अपडेट नहीं करे हैं उनको भी समस्या है। तो मात्र और मात्र 3 दिन के अंदर मैं ये सारी समस्याएं आपकी समाप्त कर दूंगा। ये सारी समस्याएं आपकी 3 दिन में समाप्त हो जाएगी। ये सभी टॉपिक्स आपको 3 दिन में ही करा दूंगा मैं। आज 13 तारीख है, कल 14 तारीख है, परसों 15 तारीख है। यस और नो फटाफट से, क्या 3 दिन में ये सारे टॉपिक्स करने को तैयार हो? फटाफट से मेरे साथ जुड़ जाओ, बस लग जाओ, तरीके से लग जाओ। जहां भी क्लास हो रही है, यूट्यूब पर क्लास हो रही है, Unacademy पर क्लास हो रही है, जहां भी जहां हमें समय मिलेगा हम लोग इनको करके इन सारे टॉपिक्स को खत्म कर देंगे। सभी लोग एक बार थम्स अप कर दो। सबसे पहले शुरुआत करेंगे अजम्पशन की, इन्फ्रेंस की, कोर्स ऑफ एक्शन की, आर्ग्यूमेंट की, कॉज एंड इफेक्ट की, कॉज एंड रिजल्ट की, और साथ में स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन की। ये सारे टॉपिक्स आप लोग करेंगे मेरे साथ में, ठीक है। लॉजिकल reasoning के ये सारे टॉपिक्स आप लोग करेंगे। क्लियर है? क्या हो गया, फॉर्मेट कैसे चेंज हो गया यार इसका? क्लियर है, बात समझ में आ गई क्या दोस्तों आप सभी को? ये सारे टॉपिक आप लोग करोगे। टाइमिंग मैं आपको बता देता हूं इसका, ठीक है। सबसे पहले तो आपको ये टॉपिक बता देता हूं और इन टॉपिक्स को एक साथ आप लोग करेंगे, कहां पर करेंगे ये मैं आपको समझा देता हूं। सबसे पहले सुबह 8 बजे मैंने आप लोगों के लिए Unacademy पर क्लास चालू करी है, जो कि बिल्कुल फ्री है, ठीक है। Unacademy पर बिल्कुल फ्री क्लास है आपकी सुबह 8 बजे, ठीक है। यहां पर आप लोग करोगे मेरे साथ में लॉजिकल reasoning, यहां पर आप लोग मेरे साथ में लॉजिकल reasoning करोगे, ठीक है। 3 दिन के अंदर खत्म हो जाएगी। क्लियर है? 14, 15 और 16, ठीक है। 14 दिसंबर, 15 दिसंबर, 16 दिसंबर इसको खत्म करेंगे। क्लियर है? कल से अपनी चालू हो जाएगी। आज 13 हो गई है और आज आप सभी लोगों को जुड़ना है दोस्तों। आज आप सभी लोग जुड़ेंगे मेरे साथ में 2 बजे और 5 बजे। 2 बजे और 5 बजे दोस्तों आप लोग मेरे साथ में जुड़ेंगे और हम लोग जो टॉपिक खत्म करेंगे दोस्तों, इसके अलावा इसके पीछे वाला जो टॉपिक था सिलोज्म टॉपिक को हम लोग खत्म करेंगे। सिलोज्म टॉपिक और ब्लड रिलेशन जो टॉपिक है ना उसको हम लोग फिनिश करेंगे भाई साहब। देख लेना इधर फटाफट से देख लेना, आपको बता दूं मैं, एक तो 2 बजे और एक 4 बजे, ठीक है, क्योंकि आज ये एक ही दिन में अगर खत्म करना है।
तो सिलोज्म के कम से कम 50 क्वेश्चन आप लोग यहाँ करोगे और सिलोज्म के 50 क्वेश्चन आप लोग यहाँ करोगे। तो जिस किसी को भी सिलोज्म के 50-50 क्वेश्चंस करने हैं, आज ही होगा, एक ही दिन में ये सेशन खत्म होगा आप, ठीक है, एक ही दिन में होगा। डेट मैं आपको बता चुका हूँ, ये आज तेरह है, तेरह दिसंबर, तेरह दिसंबर। बात समझ में आ गई क्या भाई? ठीक है, ये ये Unacademy पर होगी, ये Unacademy पर होगी ये क्लास, ये कल से चलेगी। लॉजिकल reasoning सुबह चौदह पंद्रह सोलह लॉजिकल reasoning तीन दिन में आपकी खत्म हो जाएगी। सिलोज्म का टॉपिक आज ही बढ़िया तरीके से खत्म हो जाएगा, ये Unacademy पर होगा। क्लियर है? बाकी मैं अभी एक वीडियो ले आऊँगा जिसके अंदर पूरा मैं अनाउंस कर दूंगा, आपको सारी चीज़ें समझा दूंगा। और बाकी आप लोग याद रखिएगा, दो बजे आज आ जाइएगा, पाँच बजे आप आ जाइएगा, ठीक है। इसके अलावा टेलीग्राम पर आप लोग ज्वाइन कर लेना ताकि यार आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलते रहे भाई सब, सीधी सी बात है। इन सभी क्लासेस के लिंक्स मैं आपको वहाँ पे कर दूंगा, ठीक है। ये जितने भी हार्ड टॉपिक है ना, ये सारे टॉपिक्स हम लोग पहले ख़त्म कर लेंगे इनको, ठीक है, ताकि इसमें हमारे नंबर ना कटें। फॉलो जरूर कर लेना भाई साहब, Deepak Sir reasoning ऑफिशियल के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, और Unacademy पर भी फॉलो कर लेना ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। जिन बच्चों ने अभी तक Unacademy पर फॉलो नहीं किया है मेरे भाई, फॉलो कर लेना। फॉलो करोगे तभी लिखा हुआ आ जाएगा फॉलोइंग, ठीक है। फॉलोइंग लिखे हुए आने के बाद ही क्लासेस के नोटिफिकेशंस मिलेंगे। और इसके बाद आप लोग प्लस कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको अभी भी सीईटी की तैयारी करनी है आगे वाले एग्जाम्स के लिए, ntpc cbt 2 की तैयारी करनी है, यूपीएसआई की तैयारी करनी है, राजस्थान पुलिस की तैयारी करनी है, ठीक है, यूपी कांस्टेबल की तैयारी करनी है, तो इन सभी के लिए आप लोग बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि फ्रेश बैच अपना चालू होने जा रहा है पंद्रह दिसंबर से। आज तेरह दिसंबर हो गई है, इसको आप लोग ज्वाइन कर लेना। दीपू टेन कोड लगाकर आप लोग ज्वाइन कर लोगे, ठीक है। ये सारे बेनिफिट्स आपको मिल जाते हैं, डाउट पूछ सकते हो, रेज हैंड कर सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल तो हम लोग रैंकिंग के क्वेश्चन करने वाले हैं, थ्योरी हमने कंप्लीट करने की कोशिश करी और रैंकिंग के क्वेश्चंस आप लोग करोगे। आप रैंकिंग के 50 क्वेश्चंस करने के लिए तैयार हो जाओ Unacademy पर दोपहर 12 बजे। सभी बच्चे आने वाले हैं भाई साहब, फटाफट से बता दो। थ्योरी हमने पढ़ रही है थोड़ी बहुत रैंकिंग की, अब हम क्वेश्चंस करेंगे 50 क्वेश्चन। दो दिन में इस चैप्टर को भी फिनिश कर देंगे बढ़िया से, ठीक है। तो 50 क्वेश्चन करने के लिए आ जाइए फटाफट से 12 बजे वाली क्लास के अंदर। बाकी चर्चा अपन वहीं करेंगे, सारी चीज़ें वहीं पर अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। Okay guys, thank you so much. तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, सभी लोग सब्सक्राइब कर लेना और बढ़िया तरीके से लाइक कर देना सेशन को। पीडीएफ भी आपको नीचे मिल जाएगी comment box. Love you all, मिलते हैं 12 बजे वाली क्लास में रैंकिंग के 50 क्वेश्चन के साथ। Bye, take care.